नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा soviet union के पतन के बाद की रशियन इकोनॉमी के बारे में। आखिर russia में oligarchs का जन्म किस तरह से होता है, कौन से इंपॉर्टेंट oligarchs हैं और इन पर अभी sanctions क्यों लगाए गए हैं और ऐसा क्या किया इन्होंने कि ये रातों रात बिलियनर्स बन गए और दुनिया भर में छा गए। तो ये इकोनॉमी का एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है कि किस प्रकार से एक फलती फूलती इकोनॉमी एक शॉक के कारण रशियन इकोनॉमी downfall में चली जाती है। तो इसी के बारे में हम जानकारी लेंगे इस वीडियो में, लेकिन आगे बढ़ें उससे पहले pathfinder को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको इस तरह के इंटरेस्टिंग लेक्चर्स के अपडेट्स प्राप्त हों। अगर आप मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स और पीडीएफ्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। Unacademy ऐप पर भी आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कीजिए ताकि वहां होने वाली स्पेशल क्लासेस के नोटिफिकेशंस आपको समय समय पर मिल जाएं। अगर आप यूपीएससी एग्जाम की सीरियसली तैयारी करना चाहते हैं तो one one and half years का सब्सक्रिप्शन Unacademy से अवेल कर सकते हैं। अभी अगर आप जीएस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिलेगा। ये केवल 12 मार्च की शाम तक ऑफर लागू है। इस तरह से ऑप्शनल फ्री आज दिन तक नहीं दिया गया है। So this is only one time offer. पहली बार इस तरह का कोई ऑफर आया है जिसमें हम ऑप्शनल को पूरी तरह से फ्री में दे रहे हैं। तो इसका फायदा उठाइए, टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कीजिए अगर महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। तेरह मार्च रविवार सुबह नौ बजे Unacademy का एक स्पेशल इवेंट हो रहा है मुखर्जी नगर दिल्ली में। तो अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, मुझसे मिलना चाहते हैं तो यहाँ पर आइए, आपको दो किताबें भी फ्री में मिलेंगी। जो बुक आप चाहें वो फ्री में ले जा सकते हैं। So it is a one of a kind initiative in India. इसमें आपको कहाँ आना है इसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहां पर एड्रेस वगैरह सब डिटेल्स आपको प्राप्त हो जाएंगी। अब आते हैं हम soviet union पर। देखिए 1947 से 91 तक शीत युद्ध चल रहा था। दुनिया दो हिस्सों में विभाजित थी, एक था soviet union और उसके साथी देशों का गुट और दूसरा था यूएस और उसके पश्चिमी साथी, western allies and Soviet allies. तो दुनिया लाल और ब्लू कलर में इस तरह से विभाजित थी, लेकिन कई देश ऐसे थे जो नॉन अलाइंड थे, किसी के भी साथ नहीं थे और उन देशों का लीडर था भारत। तो जहां तक यूरोप की बात है, यूरोप में एक आयरन कर्टन बन गया था। आयरन कर्टन क्या है? ये कोई लोहे का पर्दा नहीं था फिजिकली, बट हाँ यूरोप को इकोनॉमिकली, सोशली, कल्चरली डिवाइड करने वाला एक बॉर्डर था और कई जगह फिजिकल बॉर्डर भी था, जैसे कि जर्मनी में। तो इस बॉर्डर में इस तरफ आप देख सकते हैं soviet union और यहाँ पर पूरा सेंट्रल यूरोप शामिल है। जर्मनी दो हिस्सों में विभाजित हो गया था और ये आयरन कर्टन soviet union और पश्चिमी देशों को डिवाइड करता है। तो जो देश soviet स्फीयर में थे, जैसे कि पोलैंड, हंगरी, चेकोस्लोवाकिया, इन देशों में सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट सरकारें थी और उसी तरह की इकोनॉमिक पॉलिसी भी थी। केवल पब्लिक सेक्टर कंपनीज अलाउड थी, कोई अरबपति वहां पर नहीं होते थे, there were no billionaires और मिलियनेयर्स, कोई भी प्राइवेट इंडस्ट्री या प्रॉपर्टी अलाउड नहीं थी। जो पश्चिमी देश थे यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर अलाउड था और नॉर्डिक कंट्रीज जो हैं यहाँ पर दोनों तरह का सिस्टम मौजूद था। चालीस सालों तक शीत युद्ध चला, दोनों देशों के बीच में एक आर्म्स रेस थी, एक हथियारों की रेस थी और इस हथियारों की रेस ने soviet union को काफी इंडस्ट्रियली डेवलप कर दिया। उन्होंने अपने बहुत सारे हथियार, सैटेलाइट्स एटसेट्रा बनाए।
लेकिन स्पेस रेस ने soviet union को कंगाल कर दिया। अगर इन शॉर्ट आपको बताऊं तो ज़्यादातर जो soviet union और उसके साथी देश थे उनकी इकोनॉमिक हालत इतनी ख़राब हो चुकी थी 1980 के दशक में कि उन्हें रिफॉर्म्स करने पड़े। उनकी मजबूरी थी कि उन्हें अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को चेंज करना पड़ा। तो 1988 से 91 का जो ये तीन साल का टाइम पीरियड है, इसमें कई देशों ने soviet union का साथ छोड़ दिया, soviet union का विघटन हो जाता है और इन देशों ने ओपन मार्केट इकोनॉमी को अपना लिया। इन्होंने कहा कि हम प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, अपनी इकोनॉमी को सोशलिज्म से कैपिटलिज्म की तरफ ले जाना चाहते हैं। और ये दुनिया के इतिहास में एक बहुत ही वाटरशेड मोमेंट है, क्योंकि soviet union का पतन कोल्ड वॉर को समाप्त कर देता है। शीत युद्ध समाप्त हो गया, अमेरिका इकलौता सुपर पावर रह जाता है 91 के बाद में। हालांकि अब वो सुपर पावर जैसा लगता नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि हम अमेरिका के राइज टू पावर और डिक्लाइनिंग पावर पर एक चर्चा करें तो बताइएगा कमेंट्स में, ऐसा एक lecture मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। अब शीत युद्ध समाप्त हो चुका है, soviet union का विघटन हो चुका है, लेकिन ये देश रातों रात अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी कैसे चेंज करें, किस तरह की पॉलिसी अपनाई जाए, तो यहां पर आते हैं अमेरिकी संस्थान या पश्चिमी संस्थान। तो एक संगठन बना था जिसका नाम था वॉशिंगटन कंसेंसस। कोई ऑफिशियल संगठन नहीं था, बस अनौपचारिक रूप से इसे वॉशिंगटन कंसेंसस कहते हैं, क्योंकि ये तीनों संगठन जो साथ आए थे ये वॉशिंगटन बेस्ड थे। So first one was International Monetary Fund IMF, दूसरा वर्ल्ड बैंक और तीसरा यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी। तो इन तीनों ने मिलकर यह तय किया कि पश्चिमी देशों की तरह इकोनॉमी बनाने के लिए ये पूर्व soviet union के देश अपनी इकोनॉमी में क्या बदलाव करें। तो इन्होंने इकोनॉमिक पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन दिया कि आप ऐसा काम करो जिससे आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी में सुधार होगा, और इसे स्टैंडर्ड रिफॉर्म पैकेज के रूप में दिया गया। तो ऐसा प्रतीत होता था कि जैसे ये डॉक्टर हैं और ये सारे मरीज वाले देश हैं और इन मरीजों को ठीक करने के लिए ये दवा दी जा रही है, तो ये दस गोलियां अगर आप खा लोगे तो आप ठीक हो जाओगे। तो ये स्टैंडर्ड इकोनॉमिक प्रिस्क्रिप्शंस दिए गए, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट दवाई थी कि सरकार का जो साइज है उसे छोटा किया जाए, down scaling of government, deregulation, अपने जितने भी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं उनमें सरकारी रेड टेप को समाप्त किया जाए, प्राइवेट इंडस्ट्री को अलाउ करिए, रैपिड लिबरलाइजेशन होना चाहिए और इंडस्ट्री को प्राइवेटाइज कीजिए। अब ये जितने भी soviet union या फिर सेंट्रल यूरोपियन कंट्रीज थे, इनमें सब कुछ पब्लिक था, यानी कि सब कुछ सरकार का था और स्टेट ओन्ड। अब इन पूर्व soviet union के देशों में से कुछ ने इन दवाइयों को खाना शुरू किया। कड़वी दवाई थी, सभी को हजम भी नहीं हुई, लेकिन धीरे धीरे इसे लेना स्टार्ट किया जाता है। भारत और चाइना को भी यही दवाइयां दी गई थी, लेकिन हमारे देश में हमारे लीडर्स थोड़े से समझदार थे, तो उन्होंने इस तरह से डायरेक्ट डायरेक्टली दवाइयों को नहीं लिया। हमने रिफॉर्म्स को स्लो एंड स्टेडी पेस पर इंप्लीमेंट किया। सेम चीज चाइना ने करी थी डेंग शियाओपिंग के कार्यकाल में 1979 से 1980s का जो पूरा टाइम पीरियड था, उस समय चाइना ने भी अपने यहाँ पर लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन बढ़ाया और भारत ने यह काम शुरू किया 91 के बाद में। तो हमारे यहाँ पर शॉक थेरेपी नहीं थी। इन देशों को ये पश्चिमी संगठनों ने कहा कि आप तुरंत ये दवाई खा लो। तो ये एक प्रकार का इकोनॉमिक शॉक था जिसे कई देश जैसे कि russia झेल नहीं पाए। हमारे देश में प्राइवेटाइजेशन, डिसइन्वेस्टमेंट ऑफ पीएसयूज हुआ, लेकिन धीरे धीरे ग्रेजुअल प्रोसेस था, आज दिन तक चल रहा है, 25 साल हो चुके हैं, 22 साल हो चुके हैं, फिर भी अभी तक ये ऑनगोइंग है। हमने पहले अच्छे कॉर्पोरेट लॉज बनाए, स्ट्रॉन्ग कानून बनाए, उसके बाद ये प्राइवेटाइजेशन का काम, काम हमने स्टार्ट किया। हमने एफडीआई भी अलाउ किया, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ओपन कर दिया गया, लेकिन short term capital flows allowed नहीं थे। इसका क्या मतलब? आज पैसा देश में आया और कल आप निकाल कर ले जाएं, ये अलाउड नहीं था। अगर देश में इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो वो लंबी अवधि का इन्वेस्टमेंट अलाउड था। अगर कोई आप बैंक खोल रहे हैं, कोई इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन या कोई भी इंडस्ट्री आप लगा रहे हैं, तो लंबे समय के लिए उसे लगाइए। ऐसा नहीं है कि आज सुबह कोई न्यूयॉर्क की कंपनी ने भारत के शेयर मार्केट में लाखों डॉलर्स इन्वेस्ट किए और परसों प्रॉफिट कमाकर वापस निकाल लिए, वो अलाउड नहीं था। इस तरह के investment, short term capital flows allowed नहीं थे। इनफैक्ट पूरी तरह से हमने शॉर्ट टर्म कैपिटल फ्लोज 2006 के बाद हटाए हैं। Imagine 15 years after the LPG process was started. तो जब एलपीजी प्रोसेस की शुरुआत हुई थी तब मनमोहन सिंह जी थे फाइनेंस मिनिस्टर, और जब ये finally short term FDI flows को हटाया गया था, रिस्ट्रिक्शंस को हटाया गया था, तब ये प्रधानमंत्री थे। तो हमारी जो ये एलपीजी की यात्रा है ये स्लो एंड स्टेडी रही और इसका हमें फायदा भी मिला। भारत की जीडीपी धीरे धीरे लेकिन ग्रो करती रही। चाइना भी ग्रो करा, लेकिन चाइना हमसे थोड़ी ज्यादा तेजी से ग्रो करता है। अब दूसरी तरफ russia में क्या होता है मैं आपको ये बताता हूं। russia में soviet union के विघटन के बाद बोरिस येल्त्सिन पावर में आ जाते हैं। ये प्रेसिडेंट थे russia के 9 सालों तक, बोरिस येल्त्सिन, और इनके सामने कई सारी इकोनॉमिक समस्याएं आती है। जैसे ही soviet union का विघटन हुआ तो russia में भी लोगों को उम्मीद जगी कि हमारे देश में भी सच्ची डेमोक्रेसी आएगी, हम भी वोट डालेंगे, हमारे नेता चुने जाएंगे। लेकिन ये होप आज दिन तक 100% पूरी नहीं हो पाई। russia में चुनाव होते हैं but they are not considered to be fully free and fair elections. तो डेमोक्रेसी russia में आई, धीरे धीरे आई, कई सारे पूर्व soviet रिपब्लिक्स में आती है, लेकिन कई सारे आज भी डिक्टेटोरियल रेजीम्स के अंडर में देखे जा सकते हैं। तो पश्चिमी देशों ने क्या करा, डॉक्टर की भूमिका निभाई। इन्हें लगा कि ये पूरा ईस्टर्न यूरोप मरीज है, इनकी इकोनॉमिक हालत, आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब है, तो चल पड़े ये अपना स्टेथोस्कोप लेकर इन इकोनॉमिक पॉलिसीज को सुधारने के लिए। और इन्होंने आकर ये शॉक थेरेपी देनी शुरू कर दी। तो जैसे पुरानी फिल्मों में आप देखते थे कि पागल खाने में ले जाकर किसी को पागल करार देकर उसे बिजली के झटके दिए जाते थे, जो गलत था वो प्रोसीजर पूरी तरह से अब रिजेक्ट हो चुका है, लेकिन कुछ उसी तरह का प्रोसीजर इन देशों की इकोनॉमीज के साथ अपनाया गया। It was a shock therapy. आप एक दिन चल रहे थे कम्युनिज्म में, अगले दिन आप आ गए कैपिटलिज्म में। तो इतना तेज शॉक इस इकोनॉमी को मिला, ये इकोनॉमीज इसमें कोप अप नहीं कर पाई। कोशिश क्या थी कि इनको शॉक देकर वेस्टर्न स्टाइल कैपिटलिज्म में कन्वर्ट कर दो, रातों रात एक महीने में कन्वर्ट कर दो कैपिटलिज्म में, रैपिड प्राइवेटाइजेशन, तुरंत सब कुछ प्राइवेटाइज, तुरंत सब कुछ लिबरलाइज कर दिया जाए।
लेकिन ये व्यवस्था कारगर नहीं रही क्योंकि short term capital flows allowed थे, भारत में नहीं थे, russia और कई देशों में अलाउड थे। शॉर्ट टर्म कैपिटल फ्लोज का मतलब है पैसा आया और पैसा जा भी सकता है, आप पैसे के आने और जाने दोनों को रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे। इसके कारण स्टॉक मार्केट्स में भारी उतार चढ़ाव आते थे। आज के उतार चढ़ाव कुछ नहीं है जो नाइनटीन नाइंटीज़ में देखे गए थे दुनिया के कई शेयर मार्केट्स में, स्पेशली इन russia. और इंस्टेंटेनियस प्राइस लिबरलाइजेशन हुआ, कोई प्राइस कैप नहीं है, खाने पीने की वस्तुओं में बहुत भारी इजाफा हो गया प्राइसेस में। आम रशियंस के लिए नॉर्मल चीजें, ब्रेड खरीदनी मुश्किल हो गई थी। So, there was so much of inflation, hyper inflation हो गया था कई देशों में इंक्लूडिंग russia, जिससे आम लोगों के जीवन के स्तर में बहुत फर्क आता है। ukraine में भी, जो कि एक soviet रिपब्लिक ही है पुराना, यहां पर 3300% की दर से प्राइसेस बढ़ी थी। Can you imagine 3000% price increase in just one year. तो ये सब कुछ 91-92 में हो रहा था। उसी समय मॉनेटरी पॉलिसी को टाइट किया गया। तो जब इन्फ्लेशन होता है तो कोई भी सेंट्रल बैंक यही करता है, इंटरेस्ट रेट बढ़ा देता है। तो इंटरेस्ट रेट बढ़ा दो, मार्केट में क्रेडिट कम हो जाएगा, क्रेडिट कम होगा तो इनको लगता है कि आसानी से इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा। तो टाइट बजट्स थे, फिस्कल ऑस्टेरिटी का उपयोग किया गया ताकि हाइपर इन्फ्लेशन नीचे लाया जा सके। लेकिन इसके कारण ओवरऑल इकोनॉमी भी नीचे आती है। देखिए, जब मार्केट में पैसा नहीं होता है, लोन आसानी से नहीं मिलते हैं, तो इन्फ्लेशन तो कंट्रोल में आएगा, लेकिन जो फ्री फ्लोइंग पैसा है वो कंपनीज के पास जब नहीं पहुंचता तो इकोनॉमी में तरक्की नहीं होती है, इकोनॉमी श्रिंक होनी स्टार्ट होती है। अब एक तरफ तो आपकी प्राइवेट इकोनॉमी टेक ऑफ नहीं कर रही है, इकोनॉमी श्रिंक कर रही है, और दूसरा बड़ा झटका दिया गया, जितने भी पीएसयू थे, इनके पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस थे, उनको रातों रात प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस या बड़े-बड़े उद्योगपतियों के हाथों में बेच दिया गया कौड़ियों के दाम पर। soviet union ने अपने देश में बड़े-बड़े इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस तैयार किए थे। Almost every kind of heavy machinery in the world was manufactured in Soviet Union, और उन सभी प्लांट्स को, मशीन्स को, इंडस्ट्रीज को कौड़ियों के दामों पे अपने फेवरेट उद्योगपतियों के हाथ में सरकार ने वहां पर दे दिया, बहुत ही सस्ते दामों में। स्थिति ये हो गई थी कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट कल तक एक या दो मिलियन डॉलर की डील करता था, उसकी छोटी इंडस्ट्री संभालता था, आज उसे सरकार ने अचानक एक बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री दे दी है। उससे एक हजार गुना बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज उसके हाथ में आ गई है और उसे पता ही नहीं है कि उसके साथ क्या करना है। तो जब इतना पैसा इनके पास आ जाता है तो ये oligarchs बनने स्टार्ट हो जाते हैं। आगे बताऊंगा oligarchs कौन है, क्या होता है एग्जैक्टली ऑलिगार्की। लेकिन ये ऑलिगार्क जो हैं बड़े चालाक निकले, इन्होंने ये पैसा अपने देश में नहीं रखा। वो शॉर्ट टर्म कैपिटल फ्लो पर जो रिस्ट्रिक्शन हटाए गए थे उसका फायदा उठाते हुए उन्होंने अपना सारा पैसा तुरंत दुनिया के दूसरे देशों में भेजना शुरू कर दिया। स्विस अकाउंट्स में, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में, पेरिस और इटली जैसे देशों में, फ्रांस जैसे देशों में, इटली जैसे देशों में बड़े-बड़े बंगले खरीदने के लिए पैसा खर्च कर दिया गया, यॉट्स खरीद लिए, लग्जरी लाइफस्टाइल इन्होंने अपनानी शुरू कर दी। और ये सारा पैसा कहाँ जा रहा है? देश के बाहर। russia में कुछ नहीं कर रहे हैं ये। आज भी जितने भी बिलियनर्स हैं आप देखिए, इनके यॉट्स, इनके बंगले, ये सारे इटालियन फ्रेंच रिवेरा वाले एरिया में आपको देखने को मिलेंगे। लंदन में बड़े-बड़े घर इनके देखने को मिलेंगे। तो ये सारा पैसा इन्होंने देश से बाहर ट्रांसफर कर दिया। तो सरकार ने लिबरलाइजेशन ये सोचकर किया था कि पैसा दूसरे देशों से russia में आएगा, लेकिन हुआ इसका उल्टा।
कि पैसा russia से दूसरे देशों में चला गया, जो थोड़ा बहुत पैसा उनके पास था वो भी। तो जिस तेजी से पैसा आ रहा था उससे डबल ट्रिपल तेजी से पैसा बाहर जा रहा था। इस मैसिव कैपिटल फ्लाइट का बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। russia का पैसा लेकर अचानक एक दिन एक अनजान सा बिलियनेयर लंदन पहुंचता है। रोमन अब्रामोविच उस व्यक्ति का नाम था, और ये आकर इंग्लैंड के सबसे पुराने क्लब्स में से एक चेल्सी को खरीद लेता है। 2003 की ये बात थी और ये बहुत ही शॉकिंग था क्योंकि उस समय फुटबॉल क्लब सारे ब्रिटिश ओन्ड थे। अब तो दुनिया भर के अमीर लोगों ने खरीद रखे हैं, कोई सऊदी अरेबिया, कोई यूएई के शेख ने खरीद रखे हैं, लेकिन उस समय ये पहला क्लब था जो किसी फॉरेनर के हाथ में चला गया था। और रोमन अब्रामोविच को कोई नहीं जानता था कि ये कौन है, कहाँ से आया है, इसको russia के बाहर कोई नहीं जानता था, but he came with a cheque and अचानक से चेल्सी को खरीद लेते हैं। अभी आपने रिसेंटली न्यूज़ में देखा होगा कि चेल्सी को इन्होंने ट्रस्ट के हवाले कर दिया है। तो ये कैपिटल फ्लाइट का मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूं कि इन्होंने russia का क्लब नहीं खरीदा, पैसा जो इन्होंने कमाया russia में उसको लेकर ये गए लंदन में और वहां के क्लब को खरीद लिया। 1990 से 2000 का जो ये 10 साल का टाइम पीरियड था russia के लिए बहुत ही खराब था। उनकी जो नेशनल इनकम्स हैं वो एक तिहाई तक गिर गई, 1/3 फॉल आ गया। तो दुनिया आगे बढ़ती है, russia में 33% डाउनफॉल आ गया। और उसी समय दूसरी कम्युनिस्ट कंट्रीज जो हैं वो तेजी से तरक्की कर रही थी। तो ये russia वालों के लिए और ज़्यादा एक अचंभे वाला विषय था कि चाइना और वियतनाम जैसे देश जिनको 20-30 साल पहले तक ये हथियार सप्लाई कर रहे थे, बिना रशियन हथियारों के वो वियतनाम युद्ध कभी जीतते नहीं, वियतनाम की कम्युनिस्ट सरकार। अब यही देश तेजी से तरक्की कर रहा है और russia तेजी से नीचे आ रहा है। चाइना ने 135% ग्रोथ दिखाई इस समय, वियतनाम ने 75% और russia में 33% डाउनफॉल नीचे आया। तो आप इस ग्राफ को देखिए किस तरह से चाइना और ussr की यात्रा रही। ये ussr का ग्राफ धीरे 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 ऊपर बढ़ रहा है और अचानक से नीचे आ जाता है, russia का ग्राफ है ये इसके बाद, और चाइना का ये जो ब्लू वाला ग्राफ है ये तुरंत ऊपर बढ़ रहा है। तो इसीलिए जो पूर्व soviet देश हैं उनमें इकोनॉमिक हालात बहुत ही खराब थे। इस समय काल में russia की करेंसी भी बहुत तेज़ी से फ्लक्चुएट होती है क्योंकि कई सारे इन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी, तो जैसे जॉर्जिया का इन्वेजन है, क्राइमियन एनेक्सेशन, अभी ukraine वाला हमला, इस सब में हमेशा रूबल पर बहुत ज़्यादा असर आता है। तो रशियन रूबल में फ्लक्चुएशन देखिए आप, 98 99 में ये अपने डेट को डिफॉल्ट कर गए थे, अपना उधार नहीं चुका पाए थे। तो फ्लक्चुएशंस देखो आप कितने ज़्यादा हैं। अभी तो कुछ भी नहीं है, अभी भी करेंसी गिर रही है, लेकिन this is nothing compare to 98 99। तो russia की इकोनॉमी बहुत ही खराब स्थिति में थी। अब russia का ट्रांजिशन अगर आप कंपेयर करोगे चाइना के मुकाबले, तो चाइना भी एक कम्युनिस्ट देश था, लेकिन चाइना तेजी से ग्रो कर रहा है और russia या soviet union जो कि एक अच्छा खासा इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री था वो तेजी से नीचे आ रहा था। चाइना की इकोनॉमी russia की 60% थी 1990 में और ये 2000 तक फिगर एग्जैक्टली ऑपोजिट हो गया था। Russia was just 60% of China at the end of year 2000। तो ये ग्लोबलाइजेशन जो है, पश्चिमी देशों ने इस प्रकार का ग्लोबलाइजेशन कराया कि इन्होंने एशियन कंट्रीज के मार्केट्स को तो अपने लिए ओपन कर दिया, लेकिन जो अपने खुद के ट्रेड बैरियर्स हैं इन्हें हटाया नहीं गया। इसके बारे में एक बहुत अच्छी किताब है, कभी आपके पास समय हो सिलेक्शन के बाद तो इसे पढ़िएगा।
तो देखिए, कई देशों में ब्लैंकेट प्रोटेक्शन होता है, कम्युनिस्ट कंट्रीज में ब्लैंकेट प्रोटेक्शन था और ये काम नहीं करता। ब्लैंकेट प्रोटेक्शन का मतलब है कि आप कोई भी दूसरे देश के साथ व्यापार नहीं करते, अपने सामान को बचा कर रखते हैं, दूसरे देशों से सस्ता सामान ना आ जाए, अपने देश के लोगों को, इंडस्ट्री को बचा कर रखते हैं। तो ये ब्लैंकेट प्रोटेक्शनिज्म भारत भी अपनाता था, लेकिन ये काम नहीं करता है। लेकिन दूसरी तरफ जो शॉक थेरेपी है, रैपिड ट्रेड लिबरलाइजेशन, यानी कि सब कुछ सारे कंट्रोल हटा दो और सारा विदेशी सामान अपने देश में आने दो, ये भी काम नहीं करता है। ज़्यादातर इंडस्ट्रियल कंट्रीज जो हैं उन्होंने काफ़ी लंबे समय तक किसी ना किसी प्रकार का ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म रखा है, यानी वो अपने देश में बाहरी वस्तुओं को नहीं आने देते थे, चाहे वो यूएस हो चाहे वो जापान हो। आज के समय में ये बहुत ज़्यादा ट्रेड करने वाले देश हैं, लेकिन आज से सौ साल पहले ये भी ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म करते थे और इन्होंने अपनी इंडस्ट्रीज को काफ़ी मजबूत किया। जब ये दुनिया की दूसरी देशों के सामने टिक सकें, उसके बाद इन्होंने अपने ट्रेड बैरियर्स को हटाया है। आप इसका पैरेलल देखेंगे जो भारत में ब्रिटिश शासन था, ईस्ट इंडिया कंपनी का या ब्रिटिश हुकूमत का, उससे काफ़ी पैरेलल देखने को मिलेगा। आप मेरा lecture देखिएगा Modern History का एल एटीन जो है, उसमें इस बारे में मैंने चर्चा करी है। अब जब ये सब कुछ चल रहा था तब आम रशियन की ज़िंदगी पर क्या असर हुआ? आम रशियन को खाने के लिए ब्रेड महंगी मिलती थी, तीन गुना चार गुना ब्रेड के दाम बढ़ गए। जो रोज़मर्रा की ज़रूरत की चीज़ें हैं, साबुन तेल जैसी चीज़ें, वो ट्रिपल चार गुना दामों पर मिल रही है। तो आम रशियन के लिए ये बहुत मुश्किल था समझने में कि russia की ग्रोथ हो भी रही है नहीं हो रही है, soviet union टूटने से हमें क्या फ़ायदा हुआ क्या नुकसान हुआ। उन्हें तो यही लगेगा ना कि सब कुछ हमारा नुकसान ही हो गया, हम पहले अच्छे से चल रहे थे, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। क्योंकि देखो देश की इकोनॉमी अच्छी नहीं थी, लेकिन आम जनता के साथ soviet union की सरकार सारी सुविधाएं बरकरार रखती थी। लेकिन जब लिबरलाइजेशन होता है तो जनता की सुविधाएं सबसे पहले हटती हैं, तो इसीलिए लोगों को बहुत परेशानी होती है। उस समय russia में एक कहावत प्रचलित हो गई जिसमें कुछ ऐसा कहा जाता था कि चिड़िया का पिंजरा सरकार ने खोल दिया है ये सोचकर कि दूसरी चिड़िया आकर इस पिंजरे में बैठ जाएंगी, लेकिन इन्हें ये नहीं पता कि हमारे पिंजरे में जो चिड़ियां बैठी हैं वही उड़कर चली जाएंगी। तो जब ये खराब स्थिति थी देश की, उस समय व्लादिमीर पुतिन धीरे धीरे पावरफुल होते हैं। So he was simply a spy, ये तो एक कर्मचारी थे वहां पर जो सीक्रेट एजेंसी है उसके लिए काम किया करते थे। बाद में ये मॉस्को के मेयर बन जाते हैं, बोरिस येल्त्सिन के काफ़ी खास व्यक्ति बन जाते हैं और सन 2000 में राष्ट्रपति का चुनाव जीतकर 2000 से 2008 तक प्रेसिडेंट रहते हैं। उसके बाद चार साल prime minister and after that 2012 onwards अभी तक ये प्रेसिडेंट russia के बने हुए हैं। तो पिछले 22-23 सालों से russia में पुतिन का राज है। अब पुतिन जब पावर में आते हैं तो इन्होंने आते ही सबसे पहले कई सारे oligarchs पर क्रैकडाउन किया। तो ये वो अरबपति लोग हैं जिनको कौड़ियों के दाम पर स्टेट के एसेट्स दे दिए गए थे। अब ये जितने भी नाम मैं लेने वाला हूं ये आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, बस एक बताने के लिए आपको बताया जा रहा है इनका नाम। तो मिखाइल खोदोरकोव्स्की, ये बहुत बड़े ऑयल फर्म यूकोस के मालिक थे, इनको तो जेल में फांसी दे दी गई कि आपने सरकार के साथ भ्रष्टाचार किया है। उससे दूसरे अरबपति डर गए कि अरबपति को फांसी दे दी, अमीर आदमी को फांसी होता ही नहीं है ऐसा, नॉर्मल देशों में कहीं नहीं होता है, नॉर्मल छोड़ो, बेस्ट से बेस्ट डेमोक्रेसी में बहुत रेयरली होता है कि किसी अमीर आदमी को फांसी दे दी जाए। तो यहाँ पर जितने भी दूसरे अमीर रशियंस हैं वो डर गए और चुपचाप पुतिन के सामने जाकर हाथ जोड़कर वो खड़े हो जाते हैं। और यही वो रीज़न है कि पिछले 24 साल से लगातार पुतिन हर चुनाव में जीत रहे हैं, because he has the financial support of all the top billionaires and oligarchs of Russia. अब russia की जीडीपी धीरे धीरे व्लादिमीर पुतिन के कार्यकाल में तेजी से बढ़ती है। ये भी इनकी पॉपुलैरिटी का एक बहुत बड़ा कारण है। आप देखिए 2000 से 2008 के बीच में क्या ज़बरदस्त ग्रोथ है इकोनॉमी की, और उसके बाद 14 के बाद भी थोड़ी बहुत ग्रोथ तो देख ही रहे हैं। तो russia फिर से मजबूत तो होता है, लेकिन russia की मजबूती का इस बार जो कारण है वो व्लादिमीर पुतिन अकेले नहीं है। पुतिन के पीछे एक पूरी ऑलिगार्की है। ऑलिगार्की शब्द का मतलब क्या होता है? रूल बाय द रिच, अमीरों का शासन, इसे कहते हैं ऑलिगार्की। तो ऑलिगार्की में टिपिकली क्या होता है कि चंद लोग जो बहुत ही अमीर हैं वो सरकार को चलाते हैं पर्दे के पीछे से। और ये शब्द जो है ये काफी टिपिकल है russia के लिए। दुनिया के किसी देश में इसका इतना इस्तेमाल नहीं होता जितना russia के संदर्भ में होता है, क्योंकि इतना पर्टिकुलरली अमीर लोगों के द्वारा देश चलाया जाना केवल russia में ही देखा जाता है। मतलब कई बार भारत में भी ये टर्म्स एडिटोरियल में आप देख लेंगे कि इंडिया में भी ऑलिगार्की आ रही है, बट russia के मुकाबले कुछ भी नहीं है किसी भी देश में। तो ये russia के लिए एक बहुत ही पर्टिकुलर शब्द है, क्योंकि यहाँ पर चंद बिजनेसमैन हैं, कुछ फैमिलीज हैं जो पूरी तरह से देश की सरकार को चलाते हैं, बड़े-बड़े गवर्नमेंट कंपनीज को ये हैंडल करते हैं, प्राइवेट कंपनीज के ओनर्स हैं, और इनको इस 1990s के प्राइवेटाइजेशन का काफ़ी फायदा मिला। तो ये वही परिवार हैं सारे जिन्हें 1990 के दशक के पीएसयूज के लिबरलाइजेशन में बहुत ज़बरदस्त बड़ी-बड़ी कंपनियां हाथ में मिल गई और उनको ये आज भी चला रहे हैं। कुछ एग्जांपल्स आपको बताता हूं। Sergei Borisovich Ivanov, he is considered to be one of the most closest person to mister Putin. तो व्लादिमीर पुतिन के सबसे नज़दीकी व्यक्तियों में से एक हैं। कई सारे सरकारी पद इनको दिए जा चुके हैं और कई पहले भी डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर जैसा पद भी ये देख चुके हैं, डिफेंस मिनिस्टर रह चुके हैं russia के। इनका बेटा है, ये भी काफ़ी पावरफुल व्यक्ति है। He is the CEO of Alrosa. Alrosa एक Russian owned state diamond mining company है और इस डायमंड माइनिंग कंपनी की जो माइंस है, आप देखिए गजब माइंस है। मीर नाम की ये माइन है जो एक किलोमीटर से भी ज़्यादा चौड़ी है और इसके किनारे ये सभी लोग रहते हैं और यहाँ पर माइनिंग का पूरा काम चलता है। ये वही oligarchs हैं जिन्हें अभी सैंक्शन किया गया है। इन लोगों के अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया है, ये लोग अब ट्रेड नहीं कर सकते। इनकी जो कंपनीज हैं, अलरोसा जैसी कंपनीज, ये अभी पश्चिमी मार्केट्स के साथ ट्रेड नहीं कर पा रही हैं। फिर एक और है निकोलाई प्लातोनोविच पात्रुशेव, ये secretary of Russian Federation Security Council हैं। आप देखोगे जितने भी अरबपति लोग हैं ये कोई ना कोई सरकारी पद पर भी हैं, ठीक है, यही है ऑलिगार्की। तो ये कभी कंपनी चला रहे हैं, कभी ये सरकारी पद पर हैं। इनका बेटा है एक, वो भी कई लीडरशिप रोल्स में रह चुका है। गैसप्रॉम जो सबसे बड़ी वहाँ की ऑयल एंड गैस कंपनी है, उसमें भी वो टॉप पोजीशन पर था। इसके अलावा russia के पुराने एक डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं इगोर इवानोविच सेचिन और इनका बेटा इवान इगोरोविच सेचिन, ये भी अभी sanctions की लिस्ट में डाले गए हैं। ये भी कई सारी कंपनी चलाते हैं, जैसे कि रोजनेफ्ट इसके बोर्ड पर हैं, एक और ऑयल कंपनी है वहाँ पर इनका बेटा है और इनका जो बेटा है वो कई सारी कंपनीज के अंदर डायरेक्टर के रूप में काम करता है। अलेक्जेंडर अलेक्जेंड्रोविच वेद्याखिन, ये एक बहुत बड़े बैंक के डेप्यूटी चेयरमैन हैं। इस स्पेयर बैंक पर भी यूएस ने sanctions लगाए हैं और ये इकलौता बैंक russia के ऑलमोस्ट वन थर्ड बैंकिंग सेक्टर पर काबिज है। कई और लोग हैं जिनके बारे में डिटेल आप चाहो तो पॉज करके पढ़ सकते हो। कई तो पहले से sanctions की लिस्ट में है, 2014-16 से sanctions की लिस्ट में है, अभी फिर से उन पर और सेक्शंस लगाए गए हैं, sanctions लगाए गए हैं। ये कई oligarchs लंदन में रहते हैं, इनके लंदन में घर हैं, उनमें से प्रोमिनेंट है रोमन अब्रामोविच, तो इनकी कई सारी प्रॉपर्टीज़ को यूके गवर्नमेंट सीज करने की बातें कर रही है। चेल्सी क्लब की ओनरशिप ये ऑलरेडी छोड़ चुके हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें चल रही हैं अभी। कई सुपर यार्ट्स इन बिलियनर्स के अभी सीज किए जा रहे हैं फ्रांस के द्वारा, जर्मनी के द्वारा, तो बहुत सारा क्रैकडाउन चल रहा है, लेकिन ये छोटा मोटा क्रैकडाउन है। अब इसमें आप हिपोक्रेसी देखिए कि ये सारे oligarchs बने क्यों, ये oligarchs कहाँ से आए? वो शॉक थेरेपी याद है किसने दी थी? वॉशिंगटन ग्रुप ने। तो वो जो वॉशिंगटन ग्रुप्स थे, वॉशिंगटन वाले संगठन थे, उन्हीं की शॉक थेरेपी का नतीजा है कि ये russia में oligarchs आए। ये रोमन अब्रामोविच वगैरह छोटे मोटे बिजनेसमैन थे, ये 1990 के पहले russia में भी इन्हें कोई नहीं जानता था, लेकिन रातों रात ये करोड़पति फिर अरबपति बन जाते हैं। तो वही यूएस पॉलिसीज oligarchs बनाती है और आज यही यूएस कहता है कि हम इन oligarchs को सैंक्शन करेंगे। तो देखिए जनाब की दुनिया ऐसी ही है, आपके द्वारा किए गए कर्म, चाहे अच्छे कर्म हो या बुरे कर्म, घूम फिर कर वापस आ ही जाते हैं 10 20 30 सालों में। अब एस्पिरेंट्स जो हैं वो सीरीज़ वगैरह मत देखा करो, लेकिन जो एस्पिरेंट नहीं है उनके लिए बता देता हूँ कि एक अमेजॉन प्राइम पर एक सीरीज़ आती है मैक माफिया, वो इसी बारे में है कि ये oligarchs की जो फैमिलीज हैं ये कैसे ऑपरेट करती हैं, ठीक है। तो मैं जब इस lecture के लिए रिसर्च कर रहा था तब मुझे पता चला कि ऐसा कोई टीवी शो है, मैंने भी देखा नहीं है, बट हाँ ट्रेलर वगैरह देखा, so it shows that how oligarchs work. तो देख लेना, सिलेक्शन के बाद देख लेना। अभी तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करो, मेंस में अगर एग्जाम में पूछा जाता है, history में भी, world history में भी पूछा जा सकता है, और अभी current affairs के संदर्भ में, इकोनॉमी के संदर्भ में भी पूछा जा सकता है। तो उसमें आपको यहाँ पर लिखने के लिए काफ़ी सारे पॉइंट्स मैंने बता दिए हैं। पीडीएफ ये टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अगर यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो Unacademy पर आप लाइव पढ़ सकते हैं, देश के बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ पढ़ाते हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है, कोई भी सब्सक्रिप्शन लोगे टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा महिपाल कोड इस्तेमाल करने पर। अभी फायदा यह है कि ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल जाएगा अगर आप एक साल का प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के अपने बेनिफिट्स हैं, वन ऑन वन मेंटरिंग यहाँ पर मिलती है, बहुत सारे बेनिफिट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। मेरा अभी Modern History का कोर्स चल रहा है जो कि प्लस सब्सक्राइबर्स के लिए है। सुबह आठ बजे इसकी क्लास होती है, which is ideal for working aspirants. Unacademy का जो पूरा प्रिपरेशन प्लेटफॉर्म है वो आपके लिए बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से तैयारी करवाता है, उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। हर हफ्ते यहाँ नए बैचेस स्टार्ट होते हैं। अभी हमारा एक ऑफलाइन लर्निंग सेंटर स्टार्ट हो रहा है दिल्ली में, और थर्टीन मार्च को मैं भी आपसे दिल्ली में मिलूंगा। अगर आप लोग दिल्ली एनसीआर रीजन में हैं तो थर्टीन मार्च को आ सकते हैं। टेलीग्राम पर लोकेशन मैंने डाल दी है, उस जगह पर आइए। हमारा एक स्पेशल इवेंट हो रहा है, उसमें आप शामिल हो सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम है कोर्स से संबंधित, इस नंबर पे कॉल करो। सब्सक्रिप्शन से संबंधित सारी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएंगी। जीरो परसेंट ई एम आई पर सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। यूसीएससी आ रहा है सत्ताईस मार्च को, अभी एनरोल करोगे तो अमेजॉन वाउचर्स जीत सकते हो। Thank you very much, have great day.